नमस्कार मित्रों, जय सिया राम। मित्रों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल विराट ज्योतिष चिंतन में हार्दिक स्वागत है। मित्रों, आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे ज्योतिषीय उपायों की सत्यता पर। आ, किसी ज्योतिषी द्वारा किसी ग्रह के लिए बताए गए उपाय कितने कारगर रहते हैं, कितना असर करते हैं, इस पर मैं अपने अनुभव आज के इस वीडियो में प्रस्तुत कर रहा हूँ। मित्रों, अपनी बात शुरू करते हैं। हम अपने पिछले कुछ वीडियोस की बातों को लेकर एक वीडियो में जैसे मैंने कहा था कि भाग्य अपनी जगह है, भले ही प्रारब्धवश हमें जीवन, जो जीवन हमें जीना है, लाभ हानि उठानी है, जो जितनी बातें तय हैं, निर्धारित हैं, वही सब मिलना है या हमसे जाना है या हमको मिलना है। लेकिन कर्म रूपी एक शस्त्र हमारे पास होता है जिसका प्रयोग करके हम आने वाले जीवन को थोड़ा बहुत तो बदल ही सकते हैं। अब हम कितने प्रतिशत तक सफल रहते हैं ये निर्भर करता है हमारे कर्म पर कि कितनी शिद्दत के साथ, समर्पित भाव से हमने कर्म किया। जैसे हम जब बीमार पड़ते हैं तो डॉक्टर्स हमें दवाइयाँ देते हैं, हमारा इलाज करते हैं, कुछ चीज़ों को करने और कुछ को ना करने की सलाह देते हैं। इसे हम चिकित्सीय उपाय कह सकते हैं। कितनी जल्दी अब हम रोग मुक्त होंगे ये निर्भर करेगा कि हमने डॉक्टर की सलाह पर कितना अमल किया। दवाइयाँ टाइम पर खाईं, जो चीज़ें खाने के लिए मना की गई थी वे नहीं खाईं, अनुशासित दिनचर्या रखी तो हम जल्द ठीक हो हो गए। लेकिन हम जब इसके विपरीत चलेंगे तो जल्दी ठीक नहीं हो पाएँगे, बल्कि रोग मुक्त होने में टाइम लगेगा। यहाँ एक बात और जाननी ज़रूरी है कि हम हमारे रोग मुक्त होने में डॉक्टर के साथ साथ हमारी भूमिका भी होती है। मतलब डॉक्टर बढ़िया हो, वो सही डायग्नोज करे, तो साथ साथ हम भी डॉक्टर के अनुरूप उसकी सलाह पर अमल करें। ये ज़रूरी भी नहीं है कि एक डॉक्टर की दवा सभी को समान रूप से असर कर जाए। इसी तरह मित्रों, ज्योतिषी जन्म पत्र देखकर ग्रहों की नकारात्मकता का प्रभाव कम से कम हो, इसके लिए उपाय बतलाते हैं। ये उपाय भी बिल्कुल चिकित्सीय उपाय जैसे ही होते हैं और इनका कितना असर होगा ये हमारे अमल पर निर्भर है कि हमने कितना पालन किया, कितनी शिद्दत के साथ वे उपाय किए। यहाँ एक बात और भी है कि उपाय जो बतलाए गए उनका हमारी समस्या से कितना गहरा संबंध है, ये बहुत महत्वपूर्ण बात है। कभी-कभी हो सकता है डॉक्टर की तरह ज्योतिषी भी समस्या कहाँ है, कितनी है, गंभीर है, इसका सही आकलन न कर पाए और वे उस समस्या के अनुरूप हमें उपाय न बता पाए।
जैसे कभी-कभी जब समस्या बहुत बड़ी हो तो डॉक्टर भी रोगी को हाई पावर्स की दवाइयाँ देते हैं। उसी तरह हमारी प्रॉब्लम्स के अनुरूप क्या हमें उपाय बतलाए गए हैं। जैसे मरणासन स्थिति में जब कोई होता है तो वहाँ छोटे-छोटे उपाय काम नहीं आते। हो सकता है कि उस स्थिति में ज्योतिषी महामृत्युंजय मंत्र जप का उपाय बतलाएँ या कोई ऐसे कठिन उपाय बतलाएँ। कहने का मतलब हमारी समस्या क्या है, कितनी बड़ी है, उसके अनुरूप ही जब उपाय बतलाए जाएँ तो कारगर होंगे। दूसरी बात, जो उपाय बतलाए गए हैं हम उन्हें कितना अमल में लाते हैं उस पर भी हमारी सफलता का प्रतिशत टिका होता है। यहाँ हो सकता है कि कुछ लोग मेरी डॉक्टर और ज्योतिषी की तुलना से सहमत ना हो, लेकिन ये पूर्ण रूपेण सत्य है कि पहले विदेशों में इस तरह के प्रयोग हुए। हमारे यहाँ तो खैर आयुर्वेद का ज्योतिष से बहुत अटूट संबंध रहा है। डॉक्टर्स ज्योतिष की सहायता से ही इलाज करते थे पहले। विदेशों में तो ऐसे प्रयोग किए गए और बड़े चमत्कारिक परिणाम प्राप्त हुए। ज्योतिष में भी पूरा एक सेक्शन है मेडिकल एस्ट्रोलॉजी का। मेडिकल एस्ट्रोलॉजी का बहुत उपयोग किया जाता है। खैर, यहाँ हम इस वीडियो में आ, हमारा विषय ज्योतिष और मेडिकल की तुलना करना नहीं है। यहाँ हम सिर्फ बात कर रहे हैं ज्योतिषीय उपायों की। मैंने तो ये बताने की कोशिश की कि जिस तरह डॉक्टर अपने मरीज को ठीक करता है दवाइयों के माध्यम से, उचित आहार विहार आहार विहार के माध्यम से, उसी तरह एक ज्योतिषी भी अपने ढंग से ग्रह नक्षत्रों का अध्ययन करके उनकी शुभता बढ़ाने और नकारात्मकता दूर करने के लिए जातक को उपाय बतलाते हैं। दोनों ही स्थितियों में हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करेगी कि हमने कितना अमल किया, कितने विश्वास के साथ। यहाँ विश्वास शब्द पर बहुत ध्यान देने की ज़रूरत है। हमने कितने विश्वास के साथ उन उपायों का अमल किया। कर्म करने में हम काफ़ी हद तक स्वतंत्र हैं, इसलिए लाख प्रतिकूल परिस्थितियाँ हों लेकिन हम प्रयास तो कर ही सकते हैं। उसके बाद हम कितना कितना सफल या असफल होते हैं ये बात अपनी जगह है, अलग है। जैसे सावित्री ने इतनी शिद्दत के साथ अपने प्रयास किए थे कि यमराज को सत्यवान के प्राण लौटाने पड़े। लेकिन आज के इस दौर में आमतौर पर इतनी शिद्दत के साथ लोग प्रयास नहीं कर सकते, असंभव सी बात है। एक और विचित्र बात मैंने अनुभव की है कि अक्सर जातक अपनी पसंद के उपाय बतलाने को कहते हैं। जैसे किसी से कहो कि आप उपाय के तौर पर मंत्र जप करो या इतने दिनों तक खुद ही ये उपाय करो। कभी कभी तो प्रायश्चित भी करना पड़ता है एक उपाय के तौर पर और ये एक बहुत अच्छा उपाय होता है। लेकिन जातक कहता है कि मेरे पास टाइम नहीं है, ये उपाय हम नहीं खुद कर सकते, क्या मेरी जगह मेरे बिहाफ में कोई और कर सकता है या नहीं? और वो कहता है कि मैं उपाय नहीं कर सकता, आप कोई रत्न पहनने को दे दें। तो रत्न पहनना उसे सरल लगता है, लेकिन रत्न की ज़रूरत नहीं है तो वह अपने हिसाब से उपाय चाहता है, इसलिए भी उपाय उतने असर नहीं कर पाते। जातक कहता है कोई सरल सा उपाय बताएँ, समस्या गंभीर है लेकिन वह सरल सा उपाय कोई बताने को कहता है। तो इसलिए मेरे अनुभव में उपाय के प्रभाव का प्रतिशत सफलता के रूप में 25-30 परसेंट से ज़्यादा देखने को नहीं मिलता। यह मित्रों इसलिए भी कि कभी-कभी तो प्रारब्ध इतना प्रबल होता है कि उसे काटने के लिए बड़े ही कठिन दुष्कर उपाय करने पड़ते हैं, जो कि आज के इस युग में लगभग असंभव है। तो यहाँ पे कई सारी चीज़ें होती हैं जो उपाय की सफलता के लिए दोषी होती हैं या टिकी होती हैं। इसलिए कभी-कभी प्रारब्ध इतना प्रबल होता है कि उपाय कारगर ही नहीं हो सकते। ये हमारी किस्मत है, ये ये प्रभु की कृपा ही इसे समझें कि हमारे समक्ष कोई प्रॉब्लम आई और हमको कोई अच्छे ज्योतिषी मिल गए और उन ज्योतिषी ने कोई आसान सा या अच्छा ऐसा सटीक उपाय बता दिया जिसको हमने अमल भी कर लिया और हम ठीक हो गए। लेकिन हमेशा ऐसा नहीं भी हो सकता है। इसलिए हमारे लिए कभी-कभी उपाय नहीं भी लिखे होते हैं हमारे प्रारब्ध में, हम वो नहीं कर पाते हैं। भुगतना ही एकमात्र विकल्प होता है हमारा। ऐसा प्रारब्ध है तो क्या करेंगे आप? हाँ, उस दशा में भी हम उपायों को अपनाकर हम अपनी पीड़ा को थोड़ा कम अवश्य कर सकते हैं। ये एक बहुत बड़ी उपयोगिता है ज्योतिष की। ज्योतिष हमें जीवन सही ढंग से जीवन जीना सिखाती है। ज्योतिष हमें बताती है कि हमारे पूर्व जन्म के कर्म के आधार पर ये ये फल हैं, अब हमारे आगे का रास्ता ये है। हम अपनी पीड़ा को ज्योतिष की मदद से, ज्योतिषीय उपायों की मदद से कम ज़रूर कर सकते हैं। हमें एक बात और भी समझनी पड़ेगी कि कुछ लोगों को कुछ लोगों को आ, कैसे भी आप उपाय बता दें, लेकिन जो आ, लेखा होता है, प्रारब्ध का लेखा होता है, उसे टाला नहीं जा सकता। जैसे मृत्यु, अब आप कुछ भी उपाय करें, कुछ भी कर लें, लेकिन आप मृत्यु को तो नहीं टाल सकते ना, वह तो विधान है, विधि का विधान है, तो उसे आप उपाय के माध्यम से नहीं टाल सकते। अब आम तौर पर तो सावित्री सत्यवान की कथा घटित नहीं होती ना, या यूँ कह लें कि हम उतने कठिन प्रयास नहीं कर सकते। उपाय हमारी सहायता को, हमारी सहायता करते हैं, उपाय हमारी क्षमता को बढ़ाते हैं, और जब क्षमता आ जाती है तो फिर हमें दुख की पीड़ा कम से कम महसूस होती है, पीड़ा का प्रभाव घट जाता है। उपाय एक छाता है जो बारिश को रोक तो नहीं सकता, लेकिन बारिश से थोड़ी बहुत हमारी रक्षा अवश्य कर सकता है। उपाय हमें सक्षम बनाते हैं ताकि हम समस्या का मुकाबला और ताकत के साथ, शिद्दत के साथ कर सकें। कई बार उपाय इसलिए भी उतने प्रभावी नहीं हो पाते कि जातक अरुचि के साथ या अविश्वास के साथ ऊपरी मन से वे उपाय करते हैं। उपाय करते वक्त जातक के भीतर विश्वास प्रबल होना चाहिए कि हम जो भी उपाय कर रहे हैं, ये उपाय हमें अवश्य लाभ पहुंचाएंगे। तो निश्चित माने मित्रों की उपाय की सफलता का प्रतिशत बढ़ जाता है। तो आज के इस वीडियो में मैंने प्रयास किया अपने अनुभवों को बताने का, और ये प्रयास मेरा आगे भी जारी रहेगा। आशा है कि आपको मेरे, मेरी बातें अच्छी लगी होंगी। मिलेंगे अगले वीडियो में फिर किसी नए विषय के साथ। तब तक आप सभी को जय सिया राम, नमस्कार।